Disclaimer, this video is for education purpose only. We don't provide any tips. Good evening to all of you. Next week का सिनेरियो अगर हम देखेंगे तो नेक्स्ट वीक में अभी जो प्राइस का क्लोजिंग है वो नेक्स्ट वीक का जो CPR है उसके ऊपर ही है। मतलब अगर फर्स्ट वन आवर का कैंडल रेड बनता है तो चांसेस ये है कि नीचे की ओर 24,700 के लेवल पे आ सकता है और यहाँ से फिर रिवर्स हो सकता है ऊपर की ओर। ठीक है, तो नेक्स्ट वीक के लिए यही रहेगा कि ऊपर का सिनेरियो है, ऊपर के लिए पहला टारगेट हमारा 25,116 रहेगा और सेकंड टारगेट जो रहेगा 25,369 रहेगा। नीचे की ओर वो आएगा तो मेजर सपोर्ट का काम 24,590 रहेगा और 24,600 रहने वाला है। और जिसको भी यहाँ पे स्ट्रेटेजी बनाना है वो इस रेंज में बना सकते हैं 24,600 से लेके 25,100 के रेंज में स्ट्रेटेजी बना सकते हैं कि इसी बीच में रहने का संभावना है। तो वो आने वाले दो से तीन दिन के अंदर वो प्रॉफिटेबल सिनेरियो रहेगा। तो जो भी स्ट्रेटेजी बनाएंगे इस लेवल पे बना सकते हैं, चाहे तो आयरन फ्लाई बना लें या फिर डायरेक्ट स्ट्रेंजल बना लें, बाद में उसको आयरन फ्लाई में कन्वर्ट कर दें। ठीक है, और अगर हम ओवरऑल सिनेरियो देखेंगे तो ट्रेंड अपवर्ड है अभी भी, और मंथली सिनेरियो के हिसाब से भी ट्रेंड अपवर्ड है। अब मंडे के लिए तो हमने क्लियर देख लिया था कि मंडे को कंसोलिडेशन होने का संभावना ज़्यादा है, तो मंडे के लिए भी जो लेवल रहने वाला है वो 24,700 से लेके 24,993 इस रेंज में रहने का संभावना ज़्यादा है मंडे को। तो मंडे के लिए भी क्लियर रेंज है, तो मंडे में हो सकता है कि कंसोलिडेशन रहे या एक सर्टेन रेंज में ही मूव करे। ठीक है, अब आप लोग के लिए एक होमवर्क है, आज का सेशन इसीलिए आज किया था कि जैसे कल हमने जो डिस्कस किया था तो वो सिनेरियो में क्या था, हमने बॉटम से ऊपर की ओर जाने के लिए ट्राई किया था। आज का सिनेरियो ये रहेगा कि ऊपर डे के हाईएस्ट लेवल पे ओपन होना चाहिए। एक सिनेरियो मैं बता देता हूँ, वो स्कैनर आप लोग को बनाना है। तो हाईएस्ट लेवल पे ओपनिंग होना चाहिए और हाईएस्ट लेवल पे ओपनिंग होके फर्स्ट कैंडल स्ट्रॉन्ग रेड बनना चाहिए और उसके थ्रू फॉलो थ्रू कैंडल भी रेड बनना चाहिए, तो हमारा एंट्री रहेगा शॉर्ट साइड में। लेकिन हम कोशिश ये करेंगे अगर nifty में फर्स्ट फाइव मिनट का कैंडल ग्रीन है तो हम जो शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी है उसको अवॉइड करेंगे, बाइंग साइड में ही अपॉर्चुनिटी देखेंगे। अगर nifty में फर्स्ट फाइव टू टेन मिनट्स में दो कंजिक्यूटिव रेड कैंडल बन जाता है तब हम डेज ओपन वाला जो शेयर है और डेज ओपन के बाद रिजेक्शन आ रहा है उसमें हम शॉर्टिंग पोजीशन बना सकते हैं इंट्राडे के लिए। अभी पोजिशनल शॉर्ट पोजीशन लेके जाना उचित नहीं है क्योंकि ओवरऑल सिनेरियो अपवर्ड है, तो जब भी गिरावट आता है वापस प्राइस टर्न हो जाता है एक सर्टेन करेक्शन के बाद। इसीलिए कोशिश ये करना है कि जो भी आप ट्रेड पंच करेंगे वो अपसाइड का ही ट्रेड पंच करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
For complete learning, you can join our master class, link in the description below.